मुंबई एनसीबी के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede को लेकर अभी अभी मुंबई हाईकोर्ट की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि कुछ दिनों पहले जो एनसीपी कोटे से मंत्री हैं Nawab malik के खिलाफ में sameer wankhede के पिता ने मुंबई हाईकोर्ट में एक मानहानि का केस दर्ज कराया था, जिस पर जो है 22 नवंबर के नवंबर को कोर्ट के द्वारा फैसला भी सुनाया गया और कोर्ट ने सीधा सीधा बोल दिया कि जो Nawab malik हैं उनको उन्होंने जो भी अभी तक जो भी डॉक्यूमेंट शेयर किए हैं sameer wankhede के खिलाफ में उसको पूरी तरह से गलत नहीं कहा कहा जा सकता, इसलिए हम Nawab malik को कोई भी ट्वीट करने या sameer wankhede के फैमिली के खिलाफ में कुछ बोलने से नहीं रोक सकते। जिसके खिलाफ में कोर्ट के सिंगल बेंच के इस फैसले के खिलाफ में जो sameer wankhede के पिता हैं वो फिर से मुंबई हाईकोर्ट पहुंचे थे और उन्होंने मुंबई हाईकोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले को चैलेंज किया था, जिस पर आज फिर से मुंबई हाईकोर्ट में सुनवाई हुई है और मुंबई और आज जो है मुंबई हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए Nawab malik के ऊपर रोक लगा दी है। Nawab malik, malik को एक बहुत ही बड़ा झटका लगा है क्योंकि मुंबई हाईकोर्ट ने सीधा-सीधा बोल दिया है कि अब जो है आप sameer wankhede और उनकी फैमिली के ऊपर कोई भी स्टेटमेंट नहीं देंगे, कोई भी डॉक्यूमेंट उनके खिलाफ में पब्लिक के साथ में अपने ट्विटर अकाउंट पे नहीं शेयर करेंगे। मतलब कि कोर्ट के द्वारा सीधा-सीधा इनके ऊपर रोक लगा दी गई है। सेम यही चीज़ के लिए जो, अ, sameer wankhede के पिता हैं उन्होंने पहले भी सेम याचिका दाखिल की थी और उनके द्वारा यही रिक्वेस्ट की गई थी कि उनको रोक लगाया जाए कि वो जो है उनकी फैमिली का जो पर्सनल डॉक्यूमेंट हैं उसको भी पब्लिक के साथ में शेयर कर रहे हैं। लेकिन पहली बार जो है कोर्ट ने उनके आदेश को, उनके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट नहीं किया था और अब जो है कोर्ट ने, मुंबई हाई कोर्ट ने आज जो है रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लिया है और Nawab malik के ऊपर पूरी तरह से रोक लगा दी है। अब लेकिन अब देखते हैं कि Nawab malik अब जब कोर्ट के द्वारा फैसला सुना दिया गया है और कोर्ट ने भी उनको, उनके ऊपर बैन लगा दिया है, तो क्या वो अब फिर से sameer wankhede और उनकी फैमिली के खिलाफ में कोई डॉक्यूमेंट शेयर करते हैं या नहीं करते हैं, और अगर वो शेयर करते हैं तो क्या कोर्ट, कोर्ट के द्वारा उनके ऊपर कोई कार्रवाई की जाएगी या नहीं की जाएगी, वो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ में अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें।